भाई एक तो क्या दिया है one two three three five तक का एक ए सेट दिया है, एक बी सेट है जिसमें फोर सिक्स नाइन है। Define a relation from A to B, आप यानी उन्होंने एक relation दे दिया भाई ए टू बी में है, तो R X Y such that the difference between X और वाई इज ओड, यानी कि एक्स और वाई के बीच का जो डिफरेंस है वो ओड होना चाहिए। ठीक है भाई, ये भी कंप्लीटेड है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से एक्स जो आ रहा है वो वाई में से आ, एक्स आ रहा है वो ए में से आ रहा है, वाई किस में से आ रहा है, बी में से आ रहा है, वेदर, तो यहाँ पे रोस्टर फॉर्म में इसको लिखना है। ठीक है भाई, आपको क्या दिया गिवन है वो लिखो भाई। गिवन आपके लिए भाई ए सेट, अब आपको ए सेट गिवन है तो थ्री फाइव, ठीक है, ये है यहाँ पे। और दूसरा देखिएगा कि क्या है, बी सेट क्या है आपका, बी सेट है फोर सिक्स नाइन ये, ठीक है। अब देखिएगा कि क्या है, इसमें एक relation भी डिफाइन है अपने पास। relation क्या है, relation आपका है भाई एक्स और वाई है वो सच दैट ऐसे हैं, द क्या है, द डिफरेंस क्या है between X and
तो दूसरे तो फोन करते थे फोन कर देते
X and Y is odd. ठीक है, अब देखिएगा कि कहाँ है, ओड है और एक्स आपका ए सेट में से आ रहा है, वाई आपका किस में से आ रहा है, बी सेट में से आ रहा है,
और कहीं ना
वाई आपका बी सेट में से आ रहा है। ठीक है, ये आपका relation आ गया। अब इसको रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे ऐसे भाई, यानी पहले ये वाली कंडीशन कराओ कि क्या बोला हुआ है कि यहाँ से एक्स माइनस का वाई जो डिफरेंस है वो आपके लिए क्या होना चाहिए, एक ओड होना चाहिए। ओड का मतलब जिसमें टू से डिवाइड ना हो, ऐसा इंटीजर आए। ठीक है, ओड आने का मतलब तो यही है भाई, ओड इंटीजर का मतलब तो यही है। ठीक है, ये इंटीजर है और ये इंटीजर है, तो इंटीजर के डिफरेंस से हमेशा इंटीजर ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं भाई, ओड चाहिए, ओड चाहिए तो देखिए थोड़ा सा आपको डायग्राम की हेल्प लेनी पड़ेगी, जिससे आपको क्या हो कि डायरेक्ट आपको आइडिया मिलेगा रोस्टर फॉर्म के अंदर। यहाँ से एक आपको ए सेट है, यहाँ पे ये आपका बी सेट है, यहाँ पे आपको एक relation डिफाइन है, ठीक है, और ये इस तरीके से है। अब देखिएगा कि फर्स्ट के एलिमेंट कितने हैं भाई, वन टू थ्री और फाइव है, यहाँ तक क्लियर है आपको। और यहाँ से बी के कितने एलिमेंट है भाई, फोर सिक्स नाइन है। यहाँ पे थोड़ी सी गैपिंग कर दो भाई, सिक्स और नाइन है, और यहाँ पे भी वन टू थ्री यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ से फाइव आ जाएगा आपका। अब आपको क्या करना है, ये एक्स का एलिमेंट है, ये वाई का एलिमेंट है, ठीक है। एक्स कहाँ से एलिमेंट, कहाँ से बिलोंग कर रहा है भाई, आपको थोड़ा सा समझाने के लिए यहाँ से, और वाई यहाँ से, ठीक है। अब देखते हैं भाई, एक एक्स का एलिमेंट लो, एक इसका एलिमेंट लो, उनका डिफरेंस क्या होना चाहिए, ओड आना चाहिए। ओड का मतलब ये नहीं है कि भाई उन्होंने ये नहीं बोला कि पॉजिटिव ओड आना चाहिए, नेगेटिव, इसका मतलब दोनों आ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे आप वन और फोर का डिफरेंस कराओगे, देखिएगा जैसे आप वन और फोर का डिफरेंस कराओगे तो आपका relation यानी संबंध है वो सेटिस्फाइड होगा, क्योंकि इसके डिफरेंस से यहाँ पे माइनस तीन आने वाला है। क्या आने वाला है भाई, आप भी देख सकते हो कि वन माइनस फोर आएगा तो माइनस का थ्री आ सकता है, ठीक है। इसमें देखिएगा कि वन का किस किस के साथ लोगे, यहाँ पे इसके साथ relation करोगे तब भी आपके लिए क्या आने वाला है, तब भी करोगे तब भी आएगा, क्योंकि इसमें से वन माइनस सिक्स जाएगा तो आपके लिए क्या आएगा भाई, एक बार मैं एरो बना देता हूँ फिर आपको ये relation भी बता दूंगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिएगा कि इसके साथ करोगे तो क्या आएगा, वन का सिक्स के साथ डिफरेंस करते हैं तो अपने पास देखिएगा कि कितना आएगा, माइनस का फाइव आएगा, ठीक है, माइनस का फाइव आएगा। और यहाँ से देखेंगे तो इसका कितना आएगा भाई, इसके साथ करेंगे तो देखिएगा कि कितना नाइन है ना, यहाँ पे नाइन है तो देखिएगा नाइन है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, इवन आ जाएगा, क्योंकि एट इवन नंबर है, इवन आते ही क्या हो जाएगा, ये तो अपने पास वैलिड ही नहीं होगा, वैलिड ही नहीं होगा तो क्या करेंगे, इस एरो को हटा देंगे। तो हमने ये क्या किया था, रॉन्ग एरो यहाँ पे मेक किया था, ठीक है। तो यहाँ का डिफरेंस है वो माइनस का फाइव है, इसलिए हम इसको ले रहे हैं, इसको यहाँ पे छोड़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके ऑर्डर्ड पेयर, इसने क्या बोला भाई, इसका ऑर्डर्ड पेयर बनाओ, तो हम इस डायग्राम के थ्रू ही बनाने में बहुत ही ईजी रहेगा, ठीक है, वो इससे बना रहे हैं, ठीक है। और यहाँ से देखिएगा कि वन का पेयर किसके साथ है भाई, फोर के साथ है इनका संबंध, ठीक है। इनके संबंधी कौन है, वन के संबंधी कौन है भाई, फोर। फिर वन का एक और संबंधी और है वहीं पे, उसके पास में ही उसी संबंधी के, वो कौन है भाई, सिक्स। इसी में देखिएगा अब हम टू के साथ देखते हैं भाई, अब टू के साथ आ जाओ, तो टू के साथ देखिए, टू के साथ इसके साथ लाइन ड्रॉ करो और इसके साथ सिक्स के साथ लाइन ड्रॉ करो और इसके साथ, हमें तो पता ही नहीं ना, हम तो डिफरेंस कर करके देखेंगे भाई हाँ डिफरेंस क्या आ रहा है, ओड आ रहा है तो रखेंगे, यदि नहीं आ रहा तो हटा देंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता है टू और फोर आया, यहाँ से फोर में से माइनस टू गया तो इवन माइनस का टू आया, यानी कि ये तो अपने काम का ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से माइनस फोर माइनस का टू करोगे तो कितना आएगा भाई, माइनस का टू आएगा, ठीक है।
ये तो है ना एक्स माइनस का वाई, तो यही करने वाले हैं भाई। टू यहाँ से क्या करेंगे भाई, टू माइनस का फोर करेंगे तो माइनस का टू, ये भी वैलिड नहीं है। यहाँ पे सिक्स करेंगे, टू माइनस का सिक्स करेंगे, ये भी वैलिड नहीं है क्योंकि इवन नंबर आ रहे हैं। यहाँ पे सिक्स में से यहाँ पे क्या करेंगे, टू में से नाइन करेंगे, टू माइनस का नाइन तो इक्वल टू माइनस, ये वैलिड है क्योंकि ये आपका माइनस का सेवन क्या है, एक ओड ओड इंटीजर आ गया, इसका मतलब ये एक ओड नंबर आ गया, इसका मतलब ये अपने पास यहाँ पे इस है, इसके अंदर आएगा, यानी टू माइ और कितना आएगा, टू का नाइन के साथ एक ऑर्डर्ड पेयर बनेगा। ठीक है, यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आई होगी। अब इसके पास देखेंगे, थ्री के पास जाएंगे भाई, थ्री, अब देखिए थ्री किस किस के साथ देखिएगा कि अपना संबंध इसके साथ भी बनाएगा और इसके साथ भी बनाएगा और इसके साथ नहीं बनाएगा। कैसे नहीं बनाएगा देखिएगा कि यदि आप अब देखिएगा कि थ्री थ्री माइनस क्या करोगे, थ्री माइनस का फोर इक्वल टू माइनस, ये भी ओड नंबर है, और यहाँ से देखोगे तो भाई थ्री माइनस का सिक्स माइनस का थ्री, ये भी क्या है, ओड नंबर है। बट यहाँ पे थ्री माइनस का नाइन करते हैं आपके लिए माइनस का सिक्स होगा जो कि इवन होगा, और इसके साथ ये क्या नहीं बनाएगा, relation नहीं बनाएगा ये वाला। ठीक है, इसका तो इसका मतलब ऑर्डर्ड पेयर देखिएगा कि थ्री किसके किसके साथ संबंध बना रहा है, फोर के साथ बना रहा है, थ्री सिक्स के साथ संबंध बना रहा है। ठीक है, अब आपका देखो एंड वाला बचा है, एंड वाला क्या है भाई, एंड वाला क्या है, एक फाइव है, फाइव किस किस के साथ अपना क्या बनाएगा, relation बनाएगा, वो देख लीजिएगा। तो यहाँ से देखिएगा कि ये इसके साथ भी बनाएगा क्योंकि फोर और माइनस फाइव माइनस फोर का कितना होता है डिफरेंस, माइनस वन आएगा, इसका मतलब ये इसके साथ भी क्या बनाएगा, अपना संबंध बनाएगा। अब इसके पास वाले जो बगल में वो भी इसके संबंधी है क्योंकि यहाँ पे जब इसको डिफरेंस करेगा तो कितना आएगा, माइनस का वन आएगा, और यहाँ से डिफरेंस करेगा तब भी क्या आएगा, फोर में से वन जाएगा तो प्लस वन आएगा, और यहाँ पे कितना आएगा, माइनस वन आएगा। तो ये दोनों संबंधी होंगे। बट यहाँ पे देखिएगा कि यदि आप इससे और इसका डिफरेंस देखोगे तो यहाँ से क्या आएगा, माइनस का फोर आएगा, फोर में टू से डिवाइड होता है, इसका मतलब ओड तो नहीं है, इसका मतलब ये वाला relation, ये वाला इसके साथ relation नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए फाइव किस किस के साथ अपना ऑर्डर्ड पेयर बनाएगा, फाइव बनाएगा फोर के साथ, फाइव बनाएगा सिक्स के साथ। ये इसके क्या हो गया, रोस्टर फॉर्म के अंदर आ गया ये वाला फॉर्म। तो ये इसका रोस्टर फॉर्म आया कि नहीं आया, ये relation है जिसको हमने बाई डायग्राम अच्छी तरीके से समझा। भाई ओड क्या है, मैंने ओड भी बताया कि आपको इसमें डिफरेंस करके देखो कि यदि टू से डिवाइड जा रहा है तो वो इवन है, टू से डिवाइड नहीं हो रहा वो ओड नंबर है, ठीक है।